दोस्तों आपको नए साल की हार्दिक शुपकामनाई की आपका ये साल अच्छा हो स्वागत है आपका मेरे इस यूटिब चैनल डेलनोर पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को पूरा देखिएगा पसंदाए तो लाइक और शिना जरूर केजिएगा अगर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकेन को ज़रूर से दबा दीजिएगा इस वीडियो में हम जानेंगे जो स्लीपर क्लास वाली ट्रेने होती है लगजरी ट्रेनों में या लॉंग रूट वाली ट्रेनों में लोकोमोटिफ का यूज क्यों किया जाता है यह EMU टाइप क्यों नहीं होते या EMU टाइप तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों स्लीपर ट्रेने या लॉंग रूट वाली ट्रेने ट्रेने ट्रेनेट एक्टिंग को छोड़ कर EMU टाइप क्यों नहीं होती इसके बहुत सारी रीजन है जिसे हम एक एक करके समझते हैं दोस्तों जैसे आप सभी को पता होगा कि EMU का मतलब है Electrical Multiple Unit और EMU का मतलब Main Line Electrical Multiple Unit दोस्तों इन ट्रेनों को Quick Acceleration और De-Acceleration के लिए बनाया चाता है क्योंकि इन्हें हर स्टेशन पर रुखना होता है जिससे वो जल्दी से अपनी स्पीट को पकर सके लेकिन इन्हें बनाना और इनका मेंटेनेंस करना एक लोकोमोटिफ वाले ट्रेनों से बहुत ही महेंग होता है क्योंकि इन्हें High Maintenance Cost की जरुरत होती है दोस्तों जो स्लीपर ट्रेने होते है उसे हर स्टेशन पर नहीं रुखनी होती जिसके कारण उन्हें Quick Acceleration और De-Acceleration की जरुरत नहीं है और ऐसे ट्रेनों का Maintenance Cost कम होता है इसलिए इनमें लोकोमोटिफ का यूज किया जाता है इसके साथ EMU ट्रेन की सबसे बड़ी डिमेरिट यह होती है अगर इसके किसी कोच में डिफेक्ट आ जाए या इसके कोई स्लीपर कार में कोई प्रॉब्लेम हो जाए तो आसानी से कोई दूसरा कोच इसमें कनेक नहीं किया जा सकता फिर अलग से एक लोकोमोटिफ को लगा कर इने ले जाना पड़ेगा जब टी लोकोमोटिफ वाले ट्रेनों में ऐसा नहीं है इसके किसी भी कोच में प्रॉब्लेम होने से आसानी से उस कोच को निकाल कर दूसरा कोच एड किया जा सकता है दोस्तो अगर हम एक टेक्निकल रिजन की बात करें तो लोकोमोटिफ वाले सीप पर ट्रेने दूर दूर तक ट्रेवल कर सकती है जबकि EMU ट्रेन में ऐसा नहीं होता कारण इन्हें शौर्ट डिस्टेंस के लिए बनाया जाता है क्योंकि इनके ट्रेक्शन मोटर इतने पावर्फुल नहीं होते कि उन्हें कंटिनू लॉंग डिस्टेंस के लिए चलाया जाए हाला कि अभी ट्रेन 18 आ गई है जो भी EMU टाइपी ट्रेन है पर वो दूर दूर तक डिस्टेंस कोबर कर सकती है दोस्तो ट्रेन 18 के कोच के नीचे पावर्फुल ट्रेक्शन मोटर लगे हुए है जो कि EMU से बहुत पावर्फुल होते है इसलिए वो ज्यादा डिस्टेंस कोबर कर सकती है दोस्तो अब सवाल यह है कि स्लीपर ट्रेनों से EMU ट्रेन जब इतने कोचली होते है तब इने चलाय क्यों जाता है तो इसका वज़ा ये है कि EMU टाइप ट्रेन में स्लीपर ट्रेनों से ज्यादा लोग ट्रेवल कर सकते है जिससे रेलवे को काफी फायदा होता है उमीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी मिलते हैं एक नए वीडियो में आज के लिए इतना ही दोस्तों ठैक्यों इस वीडियो को देखने के लिए अगर आपके पास इस वीडियो के लिए कोई सेजेशन है तो फिर वो मुझे नीचे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करना ना भूले जै हिन वन्ने मातरम झाल